दोस्तों फलो का राजा कहिलाने वाला आम छोटे होया बड़े हर किसी उम्र का एक पसंदिदा फल है इसलिए तो यह फलो का राजा है गर्मियों का मोसम आने का आगाज होते ही हर कोई आम का इंतजार बेसबरिसी करता है आम बेहत स्वाधिष्ट मीठा और लजची फल होने के साथ ही अवसधिय गुणों से भरा होता है लेकिन क्या आप यह जानते है कि आम खाने के बाद कुछ चीज़े ऐशी है जिसे खाने से कंबिर बिमार्या हो सकती है जिसका कोई इराज नहीं यहां तक की मौत भी हो सकती है जिहां दोस्तों कई चीज़े ऐसी है जो आम खाने के बाद खाने से मौत के मुह में तकल सकती है तो आये दोस्तों जानते हैं उन चीज़ों की बारे में जो हमें आम खाने के बाद नहीं खानी चाहिए इसमें कोई सक नहीं कि आम दुनिया का सबसे स्वाधिष्ट और मिठ दुनिया की हर चीज़ के फाइदे के साथ नुकसान भी होता है इस लजीज और मिठी फल के पिछे एक बहुत बड़ा खत्रा चुपा है जिसे कोई नहीं देख सकता अकेले आम खाने में कोई नुकसान नहीं लेकिन कुछ चीज़े ऐसी है जिसे आम के साथ खाने से भारी है आयर्वेट एक संपूर्ण चिकित्सा विज्ञान है और गुरु मंत्र है स्वस्त जीवन चिने का दोस्तों आम एक बेहत मिठाफल है इसके साथ कभी खटी चीजों का सेवन ना करे ये बिलकूल एक दूसरे के विरुद है आम के साथ कभी रायता दही मठा और खटे फल कभी त्याइद मरिया हो सकती है इसके अलावा आं ऑम के साथ कभी कड़वी चीजों का सेवन ना करे जैसे कि करेला वैसे तो करेला अपने आप में एक सबसे बड़ी अوسदी है लेकिन आम केמצ्र कह साथ खाने से ये ये विकृत बन जाता है। आम खाने के तुरंत बाद करेला का सेवन करने से उल्टिया आना, दस्त होना और जीव मचलाने जैसी समझ जाए हो सकती है। आम खाने के तुरंत बाद कभी हरी मिर्च का सेवन न करे क्योंकि आम और हरी मिर्च सुबाव से बिलकुल वीपरित होते है वैसे तो हरी मिर्च का सेवन बेहत भायदिमंद होता है यह आंकों की रोसनी बढ़ाता है और बालों के लिए भी अच्छा माना जाता है कई लोगों को तीका खाना पसंद होता है लेकिन आम के साथ हरी मिर्च का सेवन करते हैं तो ये बेहत नुक्सान कारक हो सकता है दोनों का सोभाव एक दूसरे से बिल्कुल विपरित है दोस्तो आयर्वेद के अनुसार लंबे समय तक उल्टे गुण और मिजाच वाले खाने से गंबिर और जानलिवा बिमारी हो सकती है इस प्रकार के एक दूसरे के विरुद गुण वाले आहार के लंबे समय तक सेवन करने से बल बद्धी विर्य और आयू का नास होता है पागलपन होता है बगंदर तवचाविकार पेट के रोग और सुजन तथा बवासिर होती है निरंतर इस प्रकार के विरुद आहर के सेवन से आते सड़न लगती है पाचन शक्ति कमजोर बनती है और अनएक प्रकार की असाध्य बिमारिया होती है तो दोस्तों अगर आपको इस प्रकार की आत थे तो आज ही संबल चाहिए ये थी आज की महत्व पूर्ण चाहनकारे विडियो पसंद आने पर लाइक करे शेर करे और चैनल को सब्सक्राब जरूर करे मिलते हैं अगली विडियो में फिर एक नई चाहनकारे के साथ